पीला पंजा चलना चाहिए और उन चोरों पर चलना चाहिए, उन बड़े बड़े मगरमच्छों पर चलना चाहिए। अगर युद्धवीर सेठी इसमें उनकी भूमि आती है उन पर भी चलना चाहिए, डॉक्टर निर्मल सिंह पर भी चलना चाहिए, सभी पर चलना चाहिए। पार्टी से निकाल देंगे तो क्या होगा? अगर मेरी भूमि आती है तो वो भी जानी चाहिए, आपकी आती है वो भी जानी चाहिए। जो कानून के विरुद्ध चलेगा उस पर पीला पंजा चलेगा। जी प्रशासन कह रहे हैं किसी भी गरीब व्यक्ति को परेशान नहीं किया जाएगा, किसी भी गरीब व्यक्ति के घर नहीं ढाए जाएंगे और जो चोर बैठे हुए हैं उनको नींद नहीं आएगी। ये चोर ही हैं जो पाँच पाँच सौ हजार हजार रुपया बांट कर लोगों को पत्थर मरवा रहे हैं।
सोफी यूसुफ की बिल्डिंग को एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट सोफी यूसुफ की बिल्डिंग को सीज किया जाता है, एमजी हेक्टर को तोड़ दिया जाता है, दोहरा मयार क्यों?
अगर एमजी हेक्टर की बिल्डिंग तोड़ी गई है तो सरकार लगी हुई है, सर्वे कर रही है, जिस जिसकी भूमि जैसी जैसी है उसने
सोफी यूसुफ की भी बिल्डिंग टूटनी चाहिए कश्मीर में।
अगर उसकी आती है तो टूटेगी,
वो तो एडमिनिस्ट्रेशन ने साफ कर दिया कि 25 मरला का जो प्लाट है वो स्टेट लैंड है।
अगर है तो तोड़ेगी सरकार, तोड़ेगी। एलजी बैठे हुए हैं, ईमानदार हैं, केंद्र से भेजे हुए हैं उन्होंने।
सिर्फ मोदी मोदी जी की रट आप लोग क्यों लगाते हैं?
एलजी प्रशासन,
खुद बीजेपी लीडर्स ने क्या काम किए हैं जिनकी जिनकी वजह से वो वोट मांगने जाएंगे?
मोदी जी शब्द के हिसाब से जो गरीब,
बीजेपी, आप बीजेपी के लीडर, बीजेपी के जो लीडर हैं, आप आश्वासन लोगों को दिलवाते हैं, आप उन्हें यकीन दहानियां करवाते हैं, लेकिन मसला किसी का हल हुआ ही नहीं।
अरे भाई आप बीजेपी बीजेपी आप बीजेपी बीजेपी करते हैं क्या? कोई कांग्रेसी वहां आया, कोई एनसी वाला आया? रविंद्र रैना जी गए ना, रविंद्र रैना जी वहां पर गए ना।
सारे सड़कों पर हैं, सारी सियासी पार्टियां इस वक्त सड़कों पर हैं।
पार्टियों का काम है सड़कों पर, विपक्ष का काम है सड़कों पर बैठना।
आपके ऑफिस के बाहर भी तो लोग बैठे हैं, उनके कितने मसले हल किए आपने?
तो जाए ना एलजी प्रशासन के बाहर, इसमें एलजी प्रशासन है प्रदेश में। और जो महबूबा मुफ्ती तो हमेशा पाकिस्तान जाने की तैयारी कर लेती है मिनटों में, कभी मुजफ्फराबाद जाती हैं।
महबूबा मुफ्ती का बयान नहीं सुना आपने? वो कह रही है कि अफगानिस्तान से भी बदतर, अफगानिस्तान से भी बदतर बना दिया है कश्मीर को बुलडोजर चला के।
महबूबा मुफ्ती चाहती तो जम्मू कश्मीर के आज ये हालात ही नहीं होते। महबूबा मुफ्ती ने तो सारे काम करवाए हैं जम्मू कश्मीर में। मैं क्या काम कर रहे हैं?
भी क्यों कोई ऐसी पॉलिसी नहीं बनाती? स्टेट लैंड जितने भी लैंड ग्रैबर्स हैं उनसे वापस लेके गरीबों को दे दीजिए ना, दे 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 दीजिए ना गरीबों को ये जमीन है जो घरों से बेघर हैं, जिनके पास घर नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी की जैसे सरकार बनेगी, हमारे अध्यक्ष जी कहते हैं, हमारे अध्यक्ष जी का कहना है जैसे ही पार्टी सरकार बनाएगी तो जरूर कुछ ना कुछ बड़ा हो।
सीएम बनने के बगैर कोई काम नहीं हो सकता।
सीएम किसने कहा आपको? भारतीय जनता पार्टी की सरकार बोला मैंने।
सरकार तभी बनेगी, सरकार भी बनेगी, फिर सीएम भी नेचुरली बात है कि उन्हीं का बनेगा, लेकिन सीएम बनने से पहले कोई काम नहीं होगा गरीबों का। ये तब तक सड़कों पर ही धक्के खाएंगे।
एलजी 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 प्रशासन कर रहे हैं ना।
बीजेपी लीडर गलती करें तो वो गलती नहीं मानी जाती, लेकिन अगर अपोजिशन के लीडर्स थोड़ी सी भी गलती करें तो उन पर कहीं सवालात उठाए जाते हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे जम्मू और कश्मीर में चल रही एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव को लेकर। आपने देखा होगा कि युद्धवीर सेठी का एक बयान सामने आया, उनसे किसी ने पूछताछ नहीं की, किसी ने यह नहीं कहा कि इस तरह का बयान क्यों सामने आया। लेकिन अगर ओपोजिशन वाला कोई भी इस तरह का बयान दे तो उसे सलाखों के पीछे धकेल दिया जाता है। आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं बीजेपी से सीनियर लीडर सतीश शास्त्री जी। इनसे हम बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि दूसरी पार्टीज के लोगों पर इतना दबाव क्यों बनाया जा रहा है। सतीश जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया।
जफर जी, बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन है आपका। मैं आपके प्रश्न का उत्तर दूंगा और इसमें सक्षम भी हूँ।
मैं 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 अभी मेरा प्रश्न शुरू ही नहीं हुआ है। मुझे ये बताइए कि अगर बीजेपी लीडर कोई गलती करता है उससे कोई पूछताछ नहीं होती, आम लोग गलती करें उसको सलाखों के पीछे धकेल दिया जाता है, आम दूसरी पार्टीज के लोग अगर गलती करें उसे सलाखों के पीछे धकेल दिया जाता है, क्यों?
जरा आप मुझे वो दूसरी दूसरी पार्टी की तरफ से आप महराज मलिक की तरफ इशारा कर रहे हैं। इसमें साफ
वो महराज मलिक हो या कोई दूसरा लीडर हो।
आप मुझे बताइए, क्या आप ऐसा बयान देंगे खून खराबा हो जाएगा, यहाँ पर नदियां बह जाएंगी खून की, ये हो जाएगा वो, क्या ऐसे ऐसे बयान से देश में माहौल ख़राब नहीं होता? जम्मू कश्मीर का माहौल ख़राब नहीं होता?
नहीं, जो युद्धवीर सेठी ने बयान दिया था उससे माहौल खराब नहीं हो रहा था।
ये एंटी पहले बात सुनिए, एंटी एनक्रोचमेंट ड्राइव उन लोगों पर चल रही है जिन्होंने दस दस कनाल, सौ सौ कनाल, पचास पचास कनाल भूमि जो है अपने अधिकार में रखी हुई है।
हम्म।
क्या हक है उनको रखने का? किसी गरीब व्यक्ति पर एलजी प्रशासन ने पहले ही कहा है, उपराज्यपाल जी ने, माननीय मनोज सिन्हा जी ने ये साफ तौर पर कह दिया, किसी भी गरीब व्यक्ति पर पीला शिकंजा नहीं चलेगा, वो इत्मीनान से घर में बैठे। मैं एक छोटा कार्यकर्ता हूँ, अध्यक्ष जी ने भी बोला मैं कार्यकर्ता हूँ, मेरे से चुप नहीं बैठा जाता। ये एक स्वच्छ भारत अभियान जैसा है। अगर कोई अपनी शक्ति का प्रदर्शन कर उस समय भूमि लेकर बैठा हुआ है तो उस पर अधिकार है सरकार का, और सरकार उस पर सक्षम है। पीला पंजा चलना चाहिए और उन चोरों पर चलना चाहिए, उन बड़े बड़े मगरमच्छों पर चलना चाहिए। अगर युद्धवीर सेठी इसमें उनकी भूमि आती है उन पर भी चलना चाहिए, डॉक्टर निर्मल सिंह पर भी चलना चाहिए, सभी पर चलना चाहिए अगर उनकी भूमि वहां पर आती है।
आप अपने होश व हवास से ये बात कर रहे हैं ना, ऐसा तो नहीं है कि कल आपको युद्धवीर सेठी का नाम लेते हुए और निर्मल सिंह का नाम लेते हुए आपको पार्टी से भी निकाल दिया जाए।
अगर मैं क्या बता रहा हूं, आप मेरी बात को समझते हैं, पार्टी से निकाल देंगे तो क्या होगा? अगर मेरी भूमि आती है तो वो भी जानी चाहिए, आपकी आती है वो भी जानी चाहिए। जो कानून के विरुद्ध चलेगा उस पर पीला पंजा चलेगा, चाहे वो भाजपा को भाजपा का हो, एनसी का हो, पीडीपी का हो। प्रधानमंत्री जी ने जब जम्मू में केंद्र प्रशासित देश घोषित किया था उस समय 25 विधायक थे भाजपा के, बीच में निर्दलीय विधायकों का विधायकों का भी सहयोग था, लगभग 28 लोगों के साथ यहाँ पर सरकार बन सकती थी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी में इस समय प्रधानमंत्री जी और अमित शाह जी, राजनाथ सिंह जी और जहाँ पर जो उपराज्यपाल हैं, जहाँ पर केंद्र प्रशासित देश है, उनकी यही कोशिश है कि जम्मू कश्मीर के हालात अच्छे हों।
जब यहाँ पर सरकार थी, जब यहाँ पर सरकारें थी, चाहे वो बीजेपी पीडीपी की हो, एनसी की हो, अलग से, उस वक्त ये सरकारी ज़मीन आप लोगों को नहीं दिखी। आज जब वो सरकारी नहीं है तो आज आपको ये दिख रही है कि यहाँ पर सरकारी ज़मीन है।
अरे भाई उस, उसी बात पर तभी तो शायद हो सकता है तभी महबूबा मुफ्ती के साथ मिलकर उस समय कुछ ना कुछ हुआ हो, तभी सरकारें गिरी हों। भारतीय जनता पार्टी ने देश हित की बात की है, यूपी में भी पीला पंजा लगाया, ये तो पूरे देश में हुआ है, ये पूरे देश में हुआ है। जहां जहां सरकारी जमीनें हटपी गई हैं वहां पर किसी भी गरीब व्यक्ति को, एलजी प्रशासन कह रहे हैं, किसी भी गरीब व्यक्ति को परेशान नहीं किया जाएगा, किसी भी गरीब व्यक्ति के घर नहीं ढाए जाएंगे और जो चोर बैठे हुए हैं उनको नींद नहीं आएगी। ये चोर ही हैं जो पाँच पाँच सौ हजार हजार रुपया बांट कर लोगों से पत्थर मरवा रहे हैं।
सोफी यूसुफ की बिल्डिंग को एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट सोफी यूसुफ की बिल्डिंग को सीज किया जाता है, एमजी हेक्टर को तोड़ दिया जाता है, दोहरा मयार क्यों?
अगर एमजी हेक्टर की बिल्डिंग तोड़ी गई है तो सरकार लगी हुई है, सर्वे कर रही है, जिस जिसकी भूमि जैसी जैसी है उसका
सोफी यूसुफ की भी बिल्डिंग टूटनी चाहिए कश्मीर में।
अगर उसकी आती है तो टूटेगी,
वो तो एडमिनिस्ट्रेशन ने साफ कर दिया कि 25 मरला का जो प्लाट है वो स्टेट लैंड है।
अगर है तो तोड़ेगी, सरकार तोड़ेगी। एलजी बैठे हुए हैं, ईमानदार हैं, केंद्र से भेजे हुए हैं, उन्होंने अगर कुछ भी दिशा, दिशा निर्देश दिए हुए हैं तो उस पर वो कोई ना कोई कार्रवाई तो करेंगे ही। भाई धीरे धीरे सब पर कार्रवाई हो रही है।
निर्देश ये भी थे कि 5 से 15 मरले ज़मीन रजिस्टर होगी, अभी तक वो हुए नहीं किसी के।
देखिए ये एडमिनिस्ट्रेशन की बातें हैं, एडमिनिस्ट्रेशन जानता है क्या करना है। आपको अभी दाल गर्म हो रही,
ये कब तक पकेगी?
दाल गर्म हो रही है, जैसे जैसे पकेगी ये लोगों के हित के लिए, गरीब लोगों को, कश्मीरी नौजवान जिनसे पत्थर मरवाए जाते थे, जिनके अधिकार छीने जाते थे, जिनको आतंकवादी बनाया जाता था और उनको गलत तरीके से एनसीपीडीपी वाले इस्तेमाल करते थे, हुर्रियत वाले इस्तेमाल करते थे। आज प्रधानमंत्री जी दिवाली उनके बीच में मनाते हैं और रविंद्र रैना जी गुज्जर, बकरवाल, सिप्पी, गद्दी सबको हक दिला रहे हैं। और आने वाले समय में जब भाजपा की जहां सरकार होगी और भी ज्यादा चीजें और भी ज्यादा से ज्यादा स्कीमें जहां पर लाई जाएंगी।
नहीं, जो हालात चल रहे हैं आपको लगता है भाजपा की सरकार बनेगी? किस एंगल से आप कह रहे हैं भाजपा की सरकार बनेगी?
अरे भाई मुझे बताओ, अगर 200, 200 लोग चोर हैं, 200 बड़े लोग चोर हैं, तो गरीब लोगों को फायदा होगा, क्यों नहीं होगी? अभी ये पीला पंजा शुरू हुआ है, जब पीला पंजा अपनी, अपने अंजाम को पूरा कर कर वापस लौटेगा तब आपको विश्वास होगा।
वो नई बस्ती में भी लोग आज प्रोटेस्ट कर रहे हैं, वहां पर रविंद्र रैना जी भी गए हैं, आश्वासन दिलवाते रहते हैं।
अगर वहां पर मेरे हिसाब, मेरे, मेरे, मेरे हिसाब से जो गरीब,
आप बीजेपी, आप बीजेपी के लीडर, बीजेपी के जो लीडर हैं, आप आश्वासन लोगों को दिलवाते हैं, आप उन्हें यकीन दहानियां करवाते हैं, लेकिन मसला किसी का हल हुआ ही नहीं।
अरे भाई आप बीजेपी, बीजेपी, आप बीजेपी, बीजेपी करते हैं क्या? कोई कांग्रेसी वहां आया, कोई एनसी वाला आया? रविंद्र रैना जी गए ना, रविंद्र रैना जी वहां पर गए ना।
सारे सड़कों पर हैं, सारी सियासी पार्टियां इस वक्त सड़कों पर हैं।
पार्टियों का काम है सड़कों पर, विपक्ष का काम है सड़कों पर बैठना।
आपके ऑफिस के बाहर भी तो लोग बैठे हैं, उनके कितने मसले हल किए आपने?
तो जाए ना एलजी प्रशासन के बाहर, इसमें एलजी प्रशासन है प्रदेश में और एलजी प्रशासन ही उसका निवारण करेगा।
डायरेक्टली इनडायरेक्टली बीजेपी ही जम्मू और कश्मीर को भी इस वक्त चला रही है, सेंटर से ही सही, लेकिन बीजेपी सेंटर में भी है।
तो मुझे ये बताइए, जो धरना, जो ठीक है,
जो लोग आपके ऑफिस के बाहर हैं, जो लोग आपके ऑफिस के बाहर हैं, उन लोगों के कितने मसले हल हुए?
किसकी देन है वो? एनसी की, पीडीपी की, कांग्रेस की। एनसी, पीडीपी और कांग्रेस, उन लोगों ने भेड़ बकरियों की तरह युवाओं को इस्तेमाल किया।
एनसी पीडीपी कांग्रेस की देन है। ठीक तो बीजेपी ने करना है ना, बीजेपी ने ठीक करना है ना, ठीक किसने करना?
वो करेंगे ना, करेंगे।
बीजेपी ने।
छह महीने सरकार रही, साल सरकार रही, महबूबा मुफ्ती कुर्सी के चक्कर में, अपने सीएम के चक्कर में उन्होंने इनसे नाता तोड़ा। अगर वो चाहते तो जम्मू कश्मीर के युवाओं के साथ इतना ही प्रेम था तो गठबंधन करते, भारतीय जनता पार्टी के किसी व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनने देते, क्यों नहीं बनने दिया? मुख्यमंत्री के चक्कर में महबूबा जी ने ये किया। और ये जम्मू कश्मीर में केवल युवाओं को इस्तेमाल करते हैं और उनको बाद में उनका शोषण करके उनको फेंक देते हैं। आने वाला समय जम्मू कश्मीर की आवाम का होगा। कश्मीर स्वर्ग था, स्वर्ग है और स्वर्ग रहेगा।
सरकार किसकी होगी जम्मू कश्मीर में?
भारतीय जनता पार्टी की होगी। भारतीय जनता पार्टी यहां पर अपना राज्य स्थापित करे।
पिछली बार तो 25 मिल गए थे, इस बार उम्मीद है कि 25 भी मिलेंगे।
मुझे तो लगता है पचहत्तर मिलेंगी, पच्चीस इंटू थ्री यहीं से आएंगी, कश्मीर से सबसे ज्यादा सीटें आएंगी, ये भी याद रखना।
वो आएंगे कहां से? जो जो हाल कश्मीरियों का इस वक्त हो रहा है, आपको लगता है कश्मीर से सीटें आएंगी?
क्या बड़े जो चोर, जो चोर, महबूबा मुफ्ती तो हमेशा पाकिस्तान जाने की तैयारी कर लेती है मिनटों में, कभी मुजफ्फराबाद जाती हैं।
महबूबा मुफ्ती का बयान नहीं सुना आपने? वो कह रही है कि अफगानिस्तान से भी बदतर, अफगानिस्तान से भी बदतर बना दिया है कश्मीर को बुलडोजर चला के।
महबूबा मुफ्ती चाहती तो जम्मू कश्मीर के आज ये हालात ही नहीं होते। महबूबा मुफ्ती ने तो सारे काम करवाए हैं जम्मू कश्मीर में। महबूबा मुफ्ती जी, देखिए महबूबा मुफ्ती जो हैं वो मुख्यमंत्री थी, वो चाहती तो ये भी कह सकती थी मैं मुख्यमंत्री नहीं बनूंगी, जाओ सरकार चलाओ, लोगों का मसला हल करो।
अच्छे काम या बुरे काम?
कुर्सी के चक्कर में, कुर्सी के चक्कर में, अन्यथा प्रधानमंत्री जी यहां पर विधानसभा क्यों भंग करते हैं?
लेकिन डिप्टी सीएम तो भाजपा का था तब भी।
अरे भाई ड्यूटी सीएम भाजपा का था तो मुख्यमंत्री वो थी ना, जब वो काम कर रहे, इकट्ठा काम कर रहे थे तो मिलजुल कर करते, मिलजुल कर करते। ये देश हित की बात नहीं है, ये कुर्सी का चक्कर है भाई जफर भाई, ये कुर्सी, ये कुर्सी का चक्कर है।
वो तो कह रहे हैं कि भाजपा डर गई थी इसलिए छोड़ गए। वो तो कह रहे हैं कि भाजपा डर गई थी इसलिए उन्होंने कुर्सी छोड़कर साइड हो गए, गठबंधन तोड़ दिया।
एंटी एनक्रोचमेंट स्वच्छ भारत अभियान है, ये समंदर मंथन हो रहा है, जितना विष है सारा बाहर निकल।
गरीबों को गरीबों को क्या फायदा होगा इस एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव से?
कौन? बिल्कुल एंटी एनक्रोचमेंट से गरीबों के लिए बहुत सारी सुविधाएं सामने आएंगी। भारत सरकार का जो रेवेन्यू बढ़ेगा, जो जम्मू कश्मीर का रेवेन्यू बढ़ेगा।
क्या बीजेपी ने कोई सर्वे आज तक किया कि जम्मू और कश्मीर में कितने लोग हैं जिनके पास घर नहीं है?
15 अगस्त के बाद आपको याद होगा जब प्रधानमंत्री ने बड़े बड़े बयानात किए थे, जब हमारा यहाँ पर ये 370 तोड़ा गया 5 अगस्त 2019 में, उसके बाद 15 अगस्त के बाद भारत में प्रधानमंत्री ने जम्मू कश्मीर को संबोधित किया था और कहा था जम्मू कश्मीर के लोग मेरे अपने हैं, जम्मू कश्मीर को मैं स्वर्ग बनाना चाहता हूँ, यहाँ पर केसर निकलता है।
हम्म हम्म मेरे अपने हैं, बुलडोजर चलाओ, कोई मसला नहीं है।
अरे भाई बुलडोजर उन लोगों पर चलेगा चोर है, आपके कोई जमीन तो नहीं आ रही बीच में आपकी।
नहीं, मेरी, मैं गरीब के पास इतनी जमीन कहाँ होगी?
तो मैं भी गरीब हूँ भाई, जो गरीब, जो शरीफ लोग हैं, गरीब लोगों को तकलीफ नहीं होनी चाहिए, आपको नहीं होनी चाहिए। कैमरामैन
नहीं, मेरा मेरा सवाल कुछ और था। मैंने आपसे पूछा था कि क्या बीजेपी ने सर्वे किया कि बिना घर के इस वक्त जम्मू और कश्मीर में कितने लोग हैं?
बिल्कुल प्रधानमंत्री जी के पास सारा निरीक्षण हुआ पड़ा हुआ है।
तो बीजेपी जो जम्मू और कश्मीर के लीडर्स हैं ये क्या कर रहे हैं?
जम्मू कश्मीर में एलजी प्रशासन,
सिर्फ मोदी मोदी जी की रट आप लोग क्यों लगाते हैं? खुद बीजेपी लीडर्स ने क्या काम किए हैं जिनकी जिनकी वजह से वो वोट मांगने जाएंगे?
मोदी जी 26 जनवरी 2004 के बाद जो भूकंप आया था 2002 में और 4 में, जब उन्होंने मुख्यमंत्री की शपथ ली थी गुजरात में, गुजरात से शुरू हुए, दिल्ली में पहुंचे, आज पूरे विश्व में लोकप्रिय नेता हैं। मोदी जी ने अपने गढ़ में,
नहीं, आप भी मोदी जी के नाम पे ही वोट बटोरते हैं ना, खुद से बीजेपी लीडर्स ने क्या किया है?
तो भाई मेरी बात सुनो, अगर केजरीवाल के नाम से दिल्ली में वोट मिलते हैं, अगर उस समय इंदिरा गांधी जी के नाम पे वोट मिलते हैं, आज मोदी जी अच्छा काम कर रहे हैं तो वोट मिल रहे हैं ना। ब्रांड बिकता है, ब्रांड। मोदी जी देश का सबसे बड़ा, क्यों ब्रांड तभी बनता है जब उसकी सेल होती है, जब उसके,
ब्रांड के नाम पे ही आपने वोट लेने, नहीं आपने ब्रांड के नाम पे ही वोट लेने, खुद से बीजेपी लीडर्स ने कुछ नहीं करना।
अरे भाई जो भाजपा में सक्षम है, अगर एक ट्रांसफार्मर में बिजली है तो छोटे ट्रांसफार्मर को बिजली सप्लाई करेगा ना। जहां पर अध्यक्ष जी हैं हमारे रविंद्र रैना जी, अच्छा काम कर रहे हैं।
बीजेपी क्यों कोई ऐसी पॉलिसी नहीं बनाती, स्टेट लैंड जितने भी लैंड ग्रैबर्स हैं उनसे वापस लेके गरीबों को दे दीजिए ना, दे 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 दीजिए ना गरीबों को ये जमीन है जो घरों से बेघर हैं, जिनके पास घर नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी की जैसे सरकार बनेगी, हमारे अध्यक्ष जी कहते हैं, हमारे अध्यक्ष जी का कहना है जैसे ही पार्टी सरकार बनाएगी तो ज़रूर कुछ ना कुछ बड़ा हो।
सीएम बनने के बगैर कोई काम नहीं हो सकता।
सीएम किसने कहा आपको? भारतीय जनता पार्टी की सरकार बोला मैंने।
सरकार तभी बनेगी, सरकार भी बनेगी, फिर सीएम भी नेचुरली बात है कि उन्हीं का बनेगा, लेकिन सीएम बनने से पहले कोई काम नहीं होगा गरीबों का। ये तब तक सड़कों पे ही धक्के खाएंगे।
एलजी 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 प्रशासन कर रहे हैं ना, सर्वे हुआ है, सब कुछ होगा। ये एनसी पीडीपी की जो उस समय कांग्रेस की देन थी, भेड़ बकरियों की तरह भर्ती की गई, उन युवाओं के साथ छेड़छाड़ की गई। आज भारतीय जनता पार्टी उस पर सर्वे कर रही है और जल्द ही उन पर कमेटियां भी बनाई गई हैं, उनका कहीं ना कहीं बड़ा रिजल्ट आएगा।
चले, बहुत बहुत शुक्रिया। शास्त्री जी थे हमारे साथ और मुख्तलिफ मसाइल को लेकर इन्होंने हमारे साथ बातचीत की।
धन्यवाद।
कुछ तीखे सवालात थे जिनके इन्होंने बखूबी जवाब दिए। आपकी क्या राय है, आप भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए आप बने रहिए Enquirer Today के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।